हाई प्रेंट्स वेल्कम बैक टु माई चानल आज करेशी ब्रेड रोल बन के रेट मेरा वीडियो हेलफुल लगा तो लाइक शेयर कॉमिन कीजिए और सुस्क्राइब करना ना भूले आज बनाऊंगी ब्रेड रोल वेजिटेबल ब्रेड लोल तो वेजिटेबल लिया कॉइल पोटेटुब में सारे वेजिटेबल ऐड कर दूंगी कैपसिकम पनियन कारट और ग्रीण चिली सात मैं एड कर दूंगी धेस्टका अगुडिंग नमक और एड करूंगी ग्रीन चिली अड़ किया इसके लिए रेड चिली कॉमी एड़ किया आदा जममच, रोस्टेट जीरा पावडर, चाट मसाला और एड़ करूंगी 1 खोट टीश्पून ड्राय मैंगो पावडर और अच्छी तरह से मिक्स कर लोंगे हाथों से यह अची तरह से मिक्स हो जाएगा बेडरोल का फिलिंग पावता कर लिए धर छोटा च्छोटा पॉर्शिन लेकि एसे बना के एरडी कर लेती हूं और एक बार देखा देती हूं एसे थोड़ा सा पॉर्शन लेके ऐसे रोल बना लेती हूं अब जो ब्रेड लिया था वो किनारा काटके रेडी कर लेती हूं अब लोग नाइप से भी कट सकता है ऐसे चारो साइट जो डार्क पाट रहता है वो काटके रेडी कर लेती हूं अब है इसे ही सारे ब्रेड को तइयार कर लेती हूं अभी एक स्लाइस ब्रेड को ऐसे लेके पानी में थोड़ा डेप करके कुष्ट कर लूँकी जो एकस्टा पानी है वो निकल जाए और जो पहले से रोल बना के रखा था यह बला लेती हूँ और अच्छी तरह से चारो साइड से दबाते हुए ऐसे सारे ब्रेड रोल को बना लेती हूँ और एक बार दिखा देती हूँ पहले पानी में डीप कर लेने का और एकस्टा पानी को विस्ट कर देने का और जो पहले से बना के रखा स्टोपिंग और अच्छी तरह से दबाते हुए ऐसे रोल बना लेने का पहले सारे रोल बना के तयार कर लीती हूँ पहले एक बनाया अभी और एक बना लिए और पहले से गरम होने के लिए रख दिया था ब्रेजल को फ्राइब कर देखी है एक साइड हो अच्छी से फ्राइब होने का बात भी क्लिप करूंगी इसे पलट पलट के अच्छी तरह से कलर चेंज होने तक और क्रीश्पी होने तक फ्राइब कर दूंगी तक लेकि सेकता है बहुत अच्छा कलर आगया अभी प्रेड रोल को निकर लेते हो इसे ग्रीण चात्नी के साथ भी खा सकता है टॉमिट्योश्च के शब्र खा सकता है बहुत यह श्वादिश्ट मलता है यह श्वारीश्ट बालता और गरता है उख्या लिए जाच्छी ऐसे सम को चाय के साथ खा सकते हैं और बहुत ही इज़ी से ऐसे ब्रेट रोल बन जोते हैं ब्रेट रोल बन के रेडी हो गया बहुत ही श्वादिश्ट बना ऐसे एक बर जरू ट्राइ कीचिए और आपको एक्सपिरियंस मिले शाष श्यार कीचिए फिर मिलतिक न्यू रेस्पिक के साथ तक के लिए बाई थैंक्स पर बची